हेल एन वेलकम दूट टीम मोटो टेक आज हम फीचर कर रहे हैं 150cc सिंगल चिलेंडर फॉर स्ट्रोक पेट्रोल इंजिन जापा नोरीजन की इंडियन मेनफेक्ट्टर स्ट्रीट बाइक जिसका नाम है यामा एफजी 2008 में लॉंच हुई थी और यह 2014 सेकंड जनरेशन यामा एफजी एफ आप देख रहे हैं ब्लेक और रेड कलर में इसमें कई और कलर ओप्शन है सिल्वर ब्लू ग्रीन ब्लेक चेरी रेड यामा एफजी का मार्केट में कम्पेटिशन है जिक्सर SF, Pulsar 150, Pulsar NS200, CB Hornet और Duke 150 के साथ कुछ इसी दिखती है रियर प्रोफाइल फ्रंट और रियर ट्यूबलेस टायर मिलेंगे आपको फ्रंट में मिलते हैं टेलिसकोपिक और रियर में मिलेगा मोनोशोक सस्पेंशन यह फ्रंट फ्रोग की ब्लेक और सिल्वर फिनिश में लुक यह फ्रंट में डिस्क और रियर में ड्रम प्रेक मिलेगा यह बाइपरी का ड्यूल पिस्टन कैलिपर रोटर के साथ टू थर्टी एम्म रोटर की साइज है यह विंट्शिल्ड यामा का लोगो हेलोजन हेडलाइट स्लिक टन इंडिकेटर रेड और ब्लेक के कॉंबिनेशन में फ्रंट मटगाड मिलेगा आपको एवजी एस और मिट्शिप के डिकेल्स यामा का लोगो फ्यूल नॉप वन फिफ्टी सी सी एर कुल सिंगल सिलेंडर फोर स्टोक पेट्रोल इंजिन गेर शिफ्टर गेर शिफ्टिंग पेटर्न मिलेगा आपको वन डाउन और बाकी अपसाइड सेंटर स्टेंड भी मिलेगा साथी साथ साइड स्टेंड भी दिया गया है फ्रंट में रबड फिट्टिंग के साथ मिलेगा फुटपेट्स और रियर फुटपेट्स मिलेगा आपको अलुमिनियम फिनिश में प्लास्टिक चेन कवर है रियर में हगर भी मिलेगा आपको पीछे के विल में रियर टायर साइज है 140 बाइ 60 17 इंच एलोई विल का साइज है यह है यामा एफजी की रियर प्रोफाइल रियर में मिलेगा यामा का लोगो हेलोजन टेल लाइट, स्लीक एंडिकेटर, रिफ्लेक्टर, मढगाड तू उपीछ में ग्रेबरेल मिलेगी आपको यामा में एग्जोस पाइप, ड्रम ब्रेक्स यर्सी एस की बैजिन, सेल स्टार्ट, टीके स्टार्टर भी मिलेगा आपको एपजी एस में, वन लिटर ओल कैपिसिटी है, यहां से टॉप अपोगा एंजिन ओईल, ब्रेक पेडल, एग्जोस्ट कैथलिक कनवर्टर, सिंगल स्टार्ट मिलेगे आपको, आईए अब पास चलते हैं और देखते हैं, इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर, यह देख रहे हैं, आप यामा एफजी एस का इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर, जो बताएगा आपको, एक ट्रिप मिटर, ओडो, आर्पीम, स्पीड, फ्यूल इंडिकेशन, हाई बीम, टर्न इंडिकेटर, इंजीन ओइल, लाइट, मोड सलेक्ट का स्विच, इग्निशन स्विच, राइट हैंडल बार पे मिलेगगा आपको, इंजिन किल स्विच, हेडल लाइट अन और ने का स्विच, सेलफ स्टर्ट का बटन, मैट ब्लेकожет में हैंडल बार मिलेगा आपको फ्लैट, हेड लाइट एडजस्ट करने का स्विच हाई बीम पर लो बीम का टन इंडिकेटर स्विच यहां पे मिलेगा होन का स्विच पास का स्विच रेड गलर में चोग भी यहीं पे मिलेगी आपको 11 लिटर फ्यूल क्यापिशिटी है 1.5 लिटर रिजर्व क्यापिशिटी है 11 लिटर की फ्यूल टेंग से आपको हाईवे पर मिलेगा 45 किलोमेटर पर लिटर का एवरेज और सिटी में 38 से 40 किलोमेटर डिपेंड जोन राइडिंग कंडिशन इंडियन यूथ की पहली पसंद है नेकेड स्पोर्ट्स बाइक में यामा एवजी एस यह सेकंड जनरेशन आप देख रहे हैं थर्ड जनरेशन में आपको ABS का भी ओप्शन मिलेगा BS4 कंप्लैंड इंजिन आएगा उसमें यह वेगल BS3 है यह काल्बुरेटर इंजिन है उसमें फ्यूल इंजेक्शन का भी ओप्शन मिलेगा आपको काफी ब्रॉट टायर है पीछे का यामा एवजी का तो कैसी लगी आपको यामा एवजी एस कमेंट्स करके हमें जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें शेर करें चैनल को सब्सक्राइब करें ठेंक्यू